हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको मैनुअल ऑर्डर के फीचर के बारे में बताने वाला हूँ। जैसे कि हम PAPER TRADING करवाते थे जो कि हमारी तरफ से टोटली फ्री था, आपको बस TRADINGVIEW का अकाउंट होना चाहिए था या चार्टिंग का अकाउंट होना चाहिए, तो आप PAPER TRADING कर सकते थे, वो भी ऑटोमेशन से। जैसे कि आपके TRADINGVIEW पे कोई इंडिकेटर है आपने जो बना रखा है उसको एक्यूरेसी चेक करनी है तो आप PAPER TRADING कर सकते थे। तो उस बीच में काफ़ी सारे लोग मिले जिन्होंने बोला कि हमें ऑटोमेशन ट्रेडिंग नहीं करनी है, हमें मैनुअल ट्रेड करनी है, हमारी ऐसी ऐसी खुद ऐसे ऐसी खुद की स्ट्रैटेजी होती है। तो मैंने समझा उनकी बातों को। उनका कहना था कि भाई हम लेवल पे काम करते हैं, हम अपने तरीके से काम करते हैं, तो उनको ऑटोमेशन की ज़रूरत नहीं है, उनको बस अपने तरीके से बाय एंड सेल करने की ज़रूरत है। तो अब ऐसे में क्या होता है कि उनके पास पैसा भी नहीं है कि वो पैसा लगा के मार्केट में चेक करें कि एक लाख रुपए डालें और चेक करें कि भाई हम बाय सेल कर रहे हैं तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, एंड उसके बाद हम वो करें, तो सारा पैसा तो उनका चले जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस को एज ए स्टडी करने में। तो इसलिए PAPER TRADING बनाइए, मैनुअल है, बहुत मज़ा आएगा अगर आप नए हो, और अगर आप पहले से चीज़ें कर रहे हो, लॉस में हो, तो दो चार महीने इसको करो, आपकी एक्यूरेसी काफ़ी इन्हेंस होगी। तो चलता है। सबसे पहले आपको इधर आना है, कोई भी अकाउंट वकाउंट खरीदने की जरूरत नहीं, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस आपको एक NEXTLEVLEBOT पे अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाने के बाद आपको बस दो पेज की एक्सेस की जरूरत है। पहला पेज है सिंबल, दूसरा पेज है मैनुअल ऑर्डर। ये अभी मैंने साइट पे लिस्ट नहीं करा, आपको सर्च करके आना पड़ेगा जब अकाउंट बना लोगे, और ये यूआरएल मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, नहीं तो सर्च मार लेना आप, ठीक है जी। और दूसरा जो पेज था मैंने बताया सिंबल, ये पेज बहुत ज़रूरी है। ये दोनों पेज होंगे, आप मैनुअल ट्रेड कर पाओगे, और कैसे कर पाओगे मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले सिंबल का पेज ओपन कर लेते हैं। यहाँ आने के बाद आपको ग्लोबल सिंबल में आना है। ग्लोबल सिंबल में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च मारना है BANKNIFTY। मैं मार देता हूँ BANKNIFTY. क्यों मारना है वो अभी आपको मैं बताऊंगा। अब मैं आपको बता दूं, महीने में चार हफ्ते होते हैं। चार हफ्तों में जो स्टार्टिंग के तीन हफ्ते होते हैं उसे हम कहते हैं वीकली एक्सपायरी, जो लास्ट का हफ्ता होता है उसे कहते हैं मंथली एक्सपायरी। तो जब भी आप वीकली एक्सपायरी का सेंटेक्स को, सिंबल को सर्च मारो तो आपको नंबर में मारना है। नंबर में कैसे, तेईस ईयर, BANKNIFTY के बाद तेईस लिखना है, ये ईयर हो गया। सेवन कौन सा है, मंथ है जुलाई, और तेरह क्या है, एक्सपायरी है, जो तेरह तारीख तीन दिन बाद एक्सपायरी है। अगर आपको बीस तारीख वाली मारनी है तो आप ट्वेंटी करोगे तो ट्वेंटी, आप देखोगे नीचे के जो सर्च रिजल्ट है वो चेंज हो रहे हैं। तो इस तरीके से आपको सिंबल और एक्सपायरी सर्च मारनी है। अगर मैं सत्ताईस मारूंगा तो सर्च नहीं होगा क्योंकि ये मंथली है। तो मंथली के लिए आपको क्या करना है, आपको BANKNIFTY तेईस जुलाई जे यू एल लिखना पड़ेगा। तो नीचे आप देखोगे सर्च रिजल्ट चेंज हो गए क्योंकि ये मंथली है। तो अभी हम वीकली की बात करते हैं, तो वीकली के लिए क्या था, वीकली के लिए था सेवन और ये तेरह। तो ये हमें BANKNIFTY और एक्सपायरी इतना सर्च मारना है और उसे कॉपी कर लेना है। वैसे जो सर्च मारा उतना ही चाहिए था हमें, पर आपको दिखाने के लिए कि आपको BANKNIFTY और एक्सपायरी कॉपी कर लेनी है। कॉपी करने के बाद इस पेज पे आ जाना है। पेज का यूआरएल आपको मिल जाएगा। थोड़े दिन बाद मैं साइड में लगा दूंगा, इजी टू एक्सेस कर पाओगे। और जो साइड में लगाऊंगा वो मैं लगाऊंगा इधर फीचर एंड लॉग में, इसके अंदर जा-, मिल जाएगा आपको। अभी के लिए अब तो आप डायरेक्ट सर्च मार लेना और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में link डाल दूंगा। तो सबसे पहले आपको सिंबल यहाँ डालना है, मैंने पहले से डाल रखा है BANKNIFTY तेईस सात, ये आपको डाल देना है। बाय करना चाहते हो, सेल बाय करना चाहते हैं, इधर काइट यूनिक टोकन, अब ये क्या है, अगर अगर आप BANKNIFTY में काम कर रहे हो तो BANKNIFTY का फ्यूचर डाल सकते हो, NIFTY में काम कर रहे हो तो NIFTY का फ्यूचर डाल सकते हो, और अगर किसी ऑप्शन में काम कर रहे हो स्टॉक ऑप्शन में तो उसका स्पॉट डाल सकते हो। तो उसका यूनिक टोकन डालना ये कहाँ से मिलेगा आपको, दोबारा यहाँ जाना है सिंबल पेज पे और यहाँ पर सर्च मारना BANKNIFTY, जो फ्यूचर होता है हमेशा मंथ में होता है, ध्यान रखना तेईस जुलाई, J U L F U T. तो हमारे पास ये सिंबल आ गया, सर्च होके रिजल्ट होके BANKNIFTY तेईस जुलाई फ्यूचर। हम इसका यूनिक टोकन उठाएंगे, ना कि एक्सचेंज टोकन। ध्यान रखना हमें यूनिक टोकन उठाना, कॉपी करना और इधर ऐड कर देना है, जो कि मैंने पहले से ऐड कर रखा है। उसके बाद लोड डालना है। लोड के लिए अभी मैं पाँच डाल देता हूँ, आप जो भी लोड डालना चाहते हो डाल लेना। ये जो ऑप्शन है जो मैं बता रहा हूँ, ये ऑर्डर टाइप वन के अंदर ही ओनली फॉर ऑप्शन के लिए। वैसे अगर हम इसे बोलेंगे तो ऑटो स्ट्राइक प्राइस बोलेंगे। एक ही बार आपको मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद टीपी और एसएल डालना कंपलसरी, क्योंकि यही आपकी एक्यूरेसी को है ना इम्प्रूव करेगा। ठीक है जी। तो मैंने one is, one is to three का रेशियो डाल रखा, पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट, पंद्रह रुपये का लॉस। आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। ये क्या काम करेगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। अच्छा, ये O T M A T M है, इसका अभी है ना मैंने प्रॉपर फंक्शनैलिटी बनाई नहीं है, तो अभी इसे हम जीरो ही रहने देंगे। आगे चल के इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा जब आप इसका यूज़ करना। अच्छा, नियर बाय क्या होती है? नियर बाय होती है जैसे हम BANKNIFTY में बात कर रहे हैं तो BANKNIFTY में एक स्ट्राइक से दूसरे स्ट्राइक के बीच में जो गैप होता है ना उसे नियर बाय कहते हैं। तो BANKNIFTY में हंड्रेड का गैप होता है, NIFTY में फिफ्टी का गैप होता है, एंड अदर स्टॉक में five rupees, ten rupees, twenty rupees ऐसे गैप होता है स्ट्राइक प्राइस में। तो जो अभी हम BANKNIFTY की बात कर रहे हैं तो हंड्रेड डालेंगे। उसके बाद ऑप्शन टाइप है कॉल या पुट, तो हम कॉल लेंगे और इसे सेव कर देंगे। जैसे आप सेव करोगे, पेज को रिफ्रेश करोगे तो अब ये जैसा इधर पहले एक लोड था, रिफ्रेश करने के बाद भी यहाँ पाँच हो रहा है, इसका मतलब ये सेव हो गया। अब आपको क्या करना है, जब आप एक बार डाटा सेव कर लोगे ना, आपको क्या करना, बस इस पे क्लिक करना है स्टेटस पे। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे, पेज को रिफ्रेश करोगे तो आपका नीचे ऑर्डर लग जाएगा। तो अभी तो मार्केट बंद है, रात के दस बज रहे हैं, पर अगर मार्केट चालू होती तो क्या था कि हमारा एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस क्वांटिटी बाय हो जाती इस प्राइस पे, एलटीपी जो दिया है एक सौ इकसठ रुपये पे बाय हो जाती।
और मेरा टीपी जो लगा है दो सौ छः रुपये पे लगा है और स्टॉप लॉस जो लगा है एक सौ वन फोर्टी सिक्स रुपीज़ पे लगा। तो अगर इस प्राइस पे जैसे ही ये सिंबल जाएगा, इसका ऑप्शन इतने प्राइस पे जाएगा तो ऑटोमेटिक एग्जिट भी हो जाएगा। तो इससे क्या है कि आपकी एक्यूरेसी है ना बढ़ती जाएगी, आपको पता चलता जाएगा। पूरे दिन में चार पांच ट्रेड भी लेते हो, चार्ट देखते रहते हो और आप लेते हो, तो आपके पास पैसे होने चाहिए लेने के लिए कि आप ज़ेरोधा पे लोगे तो भाई पैसे डाल के ही कर सकते हो, तो PAPER TRADING करा नहीं रहे। तो इस तरीके से आपका कोई भी ब्रोकर है, डजेंट मैटर, आप अपनी एक्यूरेसी का पता कर सकते हो। एंड थोड़ा बोरियत वाला काम है, पर अपने अंदर अगर आप चीज़ों को इम्प्रूव करना चाहते हो कि भाई मार्केट से पैसा कमाया जाए, बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, बहुत ज़्यादा लर्निंग करनी पड़ती है आज के टाइम पे, बहुत ज़्यादा गैजेट होने चाहिए, तो ऐसे में आप इस टूल का बेनिफिट उठा सकते हो, जिसके लिए आपको एक रुपया भी पे नहीं करना पड़ रहा, ना हिडन करना पड़ रहा है ना फ्रंट से करना पड़ रहा है, हम आपसे एक रुपया मांग ही नहीं रहे। तो आप अपनी चीज़ें करिए, ये चीज़ हो गई। अच्छा, ये तो मैंने बताया कि ओपन ट्रेड, सपोज मानो आपको टीपीएसएल के बिहाफ पे नहीं निकलना, आपका दिल कर रहा है भाई मैं अभी निकलूं क्योंकि आपका पैटर्न है काम करने का तरीका, तो आप एग्जिट बटन पे क्लिक करोगे। अभी मैं करने से पहले पहले पोजीशन दिखा देता हूँ, क्लोज पोजीशन में कुछ नहीं है। तो जैसे आप एग्जिट पे बटन पे क्लिक करोगे, ये रो तो ऐसी रहेगी, हाँ पेज रिफ्रेश करना पड़ेगा, यहाँ एक प्रॉब्लम है, ये पेज रिफ्रेश करके आपको चीज़ें दिखेगी। तो जैसे मैंने एग्जिट करा तो ओपन पोजीशन से डाटा हट गया, क्लोज पोजीशन में डाटा आ गया। अब ये देखो तो इसके अंदर ये बता रहा है कि मैंने एक सौ इकसठ रुपये पे बाय करा था, एक सौ इकसठ रुपये सेल कर दिया, क्योंकि मार्केट बंद है तो प्राइस तो सेम एक ही जगह रुका हुआ है, और मुझे जीरो रुपीज़ का लॉस एंड प्रॉफिट हुआ है। धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा कौन सी रो का क्या काम है। तो ये आपको इस तरीके से एक ऑर्डर लगाने में और काटने में हेल्प करेगा। तो ये फीचर, इससे एडवांस फीचर हमने ऑटोमेशन बना रखा है, जिसमें यूजर आता है, अपना इंडिकेटर लगाता है, सुबह लगा देता है, शाम को आके चेक करता है भाई कितना प्रॉफिट एंड कितना लॉस हुआ। पर यूजर क्या चाह रहे हैं कि वो तो यूज कर रहे हैं, पर कई यूजर होते हैं, सबकी अपनी अपनी मेंटेलिटी है, वो चाहते हैं भाई हम मैनुअल करके देखना चाहते हैं, हम तो दो चार ट्रेड लेते हैं और हमें अपने ऊपर बिलीव है, ना कि किसी इंडिकेटर पे, ना कि किसी पैटर्न पे, हमें अपने माइंड के पैटर्न पे बिलीव है। तो उनके लिए ये चीज़ बना रखी है और इसे और ज़्यादा इंप्रूव करने वाला हूँ मैं आगे चल के, बस एक ये डेमो पर्पस है। तो I hope आप इसका यूज़ करके देखिए। मैं कहता हूँ अगर आपने कंटिन्यू तीन से छः महीने आपने इसका यूज़ करा और सीरियस होके यूज़ करा, तो जो आज आप कमा रहे हो उससे दस गुना कमाने लग जाओगे, या जो गवा रहे हो वो गवाना बंद हो जाएगा, आपके कमाने में आ जाएगा, क्योंकि आप अपनी लर्निंग पे टाइम दे रहे हो, आप इस चीज़ पे टाइम दे रहे हो। तो ये बहुत अच्छा काम करेगा। ये ओनली फॉर ऑप्शन के लिए, ऑटो स्ट्राइक प्राइस के लिए। इसमें एक दूसरा टाइप भी बना रखा है जिसके अंदर आप डायरेक्ट चीज़ों को बाय कर सकते हो, किसी भी फ्यूचर स्टॉक। तो ये चीज़ के बारे में मैं वीडियो बाद में बताऊंगा क्योंकि इसमें भी थोड़ा सा काम रह रहा है। तो स्टार्टिंग है जिसके अंदर हमने ये बनाया और I hope आपको पसंद आएगा, आप इसको यूज़ करके देखना। अच्छा, इसके अंदर कोई भी आप मिस्टेक करते हो तो कोई भी एरर वेरर आपको शो नहीं होगा, बड़ी दिक्कत आ जाएगी क्योंकि अभी हमने इसे इतना यूज़र फ्रेंडली नहीं बनाया। तो इन फ्यूचर धीरे धीरे बनाएंगे। कोई भी इशू आता है आप टेलीग्राम पे या WhatsApp पे हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हो। एंड जैसे जैसे इंप्रूव होगा आपको वीडियो मिलती जाएगी। Thank you for watching this video and bye.